दोस्तों, स्वागत है डेड एंड पार्ट फोर में। यदि आपने आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरा चैनल सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, बेल आइकन दबाएँ और कमेंट्स की बौछार कर दें। आइए शुरू करते हैं डेड एंड पार्ट फोर। अभी तक आपने जाना कि जैकब अंकल अपने अतीत में हैं और उनकी शादी हो चुकी है कुरोमुरा के साथ। इसके बाद तुम कैमरे से शूट करते हो या बंदूक से? दोनों से, और दोनों से मेरा निशाना काफ़ी अच्छा है, पर फिर भी गन। मैं जंगल में जाता रहता हूँ डार्लिंग, खतरा हर समय चारों तरफ मंडराता रहता है। ऐसे में कैमरा मेरी जान नहीं बचा सकता। सच कह रहे हो, कदम कदम पर जानवर, सांप, भेड़िए। ना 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 ना, खतरा उनसे नहीं, उनसे भी बड़े जानवरों से होता है, इंसानों से। कहीं तुम अवैध शिकारी यानी पोचर्स की बात तो नहीं कर रहे? बिल्कुल, मैं उन्हें सहन नहीं कर पाता हूँ। उन्हें देखते ही मेरे शूटिंग के औजार बदल जाते हैं। और और मुझे देखकर क्या बदल जाता है? गुस्सा प्यार में। कुछ दिन तो यूं ही बेफिक्री में बीते और फिर काम शुरू करने का समय आया। मैंने वहीं से काम शुरू करने की सोची और सफलता भी तुरंत मिली। पहली आउटिंग में मुझे मैसेडोनिक मंकी के दर्शन हो गए, जिसको विलुप्त समझा जाता था। कुरोमुरा मेरे लिए भाग्य की द्वार थी। तीन दिन बाद मैंने घर आते ही सबसे पहले उसे पूरी घटना विस्तार से सुनाई और फिर यह तो सिलसिला रूटीन हो गया। हम अलग अलग देशों के जंगल में अगले कुछ सालों तक घूमते रहे। कुरोमुरा के शोध और मेरे जंगल के दुर्गम स्थानों पर पहुंचने की क्षमता के इस संयोग ने कई दुर्लभ जानवरों को ढूंढा और कई दुर्लभ फोटोग्राफ्स लिए। हम मालामाल हो रहे थे। उस दौरान हमारा एक बेटा हुआ। मैंने तय किया कि हम इसका नामकरण बेल्जियम के उसी चर्च में करेंगे जहां हमारी शादी हुई थी। लगभग एक साल बाद हम बेल्जियम वापस आ पाए। बेटे के नामकरण के साथ मैंने मैसेडोनिक मंकी के बारे में पता किया तो एक शॉकिंग न्यूज़ मिली। उसे पोचर्स उठाकर ले गए थे। फिर उसका कोई पता नहीं चला, सिवाय जंगलों में कुछ जगह मिले उसके उखड़े बालों के। यह घटना मेरे मंकी ढूंढने के एक दो हफ्ते के अंदर ही घट चुकी थी। मेरा दिल एक नई आशंका से घबरा उठा। मैंने तुरंत अपने द्वारा ढूंढे गए हर दुर्लभ पशु पक्षी के बारे में पता किया। खबर होश उड़ा देने वाली थी। हर पशु पक्षी मेरे ढूंढने के एक हफ्ते के अंदर ही या तो पोचर्स द्वारा मार दिए गए या अगवा कर लिए गए थे। कोई मेरा पीछा कर रहा था या फिर बात कुछ और ही थी। मैंने एक दुर्लभ जानवर के देखे जाने की झूठी खबर फैलाई और एक हफ्ते बाद पोचर्स उसी स्थान पर आ धमके। फॉरेस्ट गार्ड्स को मैंने सतर्क कर रखा था। मुठभेड़ में चार पोचर्स मारे गए, एक भाग गया और एक जिंदा पकड़ा गया। और उस जिंदा पकड़े गए पोचर ने जो बताया उससे मेरी ज़िंदगी में भूचाल आ गया। मेरे द्वारा ढूंढे गए दुर्लभ पशु पक्षियों का पोचर्स के हाथ लगना मात्र संयोग नहीं था। यह खबर उन्हें मेरी पत्नी से मिलती थी और मेरी पत्नी एक अंतर्राष्ट्रीय पोचर्स गैंग का अहम हिस्सा थी। मेरा उससे विवाह एक बड़ी साजिश का हिस्सा था। मेरी जानवरों को ढूंढने की क्षमता को हथियार बनाया गया था। मैं तुरंत घर पहुंचा, पर तब तक मेरी पत्नी को शायद इस बात की खबर हो चुकी थी। वह मेरे बेटे और अन्य कीमती सामानों के साथ फरार हो चुकी थी। मेरा दिल मुझे बार बार कचोट रहा था कि मैंने उन बेजुबान दुर्लभ जानवरों की मौत का कारण मैं खुद कैसे बन गया। और इसका पश्चाताप करने के लिए मैंने जंगल को ही अपना घर बना लिया। मैंने भारत आकर यहाँ के जंगल को एक हज़ारों एकड़ बड़ा हिस्सा खरीद कर उसे गेम पार्क में तब्दील कर दिया। वहाँ मैंने कांटेदार तार लगाकर कई सुरक्षित बाड़े बनाए। जंगल में से जानवर को ढूंढ ढूंढ कर फुसला कर खदेड़ कर उस गेम पार्क में ले आया। अब मेरे जीवन का मकसद बस एक ही था, इन तेज़ी से ख़त्म होते बेजुबान जानवरों की अवैध शिकारियों से सुरक्षा। और गेम पार्क शुरू करने के लगभग एक साल बाद मेरा सामना अपने जीवन के सबसे बड़े खतरनाक दुश्मन से हुआ। देखने में तो वह एक मासूम सी फोटोग्राफर टूरिस्ट लग रही थी। कंधे से एक कैमरा लटक रहा था और पीठ पर एक बड़ा सा टूरिस्ट बैग था। शायद गिरते अंधेरे के कारण बढ़ती जानवरों की आवाज़ें और उनकी फ़ोटो खींचने की इच्छा उसे वहाँ खींच लाई थी। पर मेरा यह वहम सिर्फ दस मिनटों तक ही कायम रह पाया। उसका बैग छीनने के चक्कर में उस लड़की पर झपटती बंदरों की टोली के हमले ने मेरा वहम तोड़ दिया। वह जो भी थी, कम से कम फोटोग्राफर तो नहीं थी। फोटोग्राफर इतने खतरनाक और ट्रेंड फाइटर नहीं होते। और हर फोटोग्राफर को यह भी पता होता है कि जंगली बंदर हमला करने पर और उग्र हो जाते हैं। तब मुझे समझ में आया कि वह लड़की एक पोचर थी। अगले ही पल उस घेरे हुए दर्जन बंदरों के झुंड में खलबली मच गई। अब मेरे दखल देने का समय आ गया था। मेरी बंदूक की पहली गोली चेतावनी देने के लिए हवा में चली, पर गोली ने शायद मेरी स्थिति बताने के अलावा पोचर पर कोई असर नहीं डाला, क्योंकि अगले ही पल जान बचाकर भागते बंदरों की फुर्ती और स्पीड को मात देती हुई वह लड़की कुछ ही पलों में मेरे सामने थी। और अब मेरे हाथ में बंदूक नहीं थी। वह पहली, वह पहला कहूँ या पहली पोचर थी जिसने पलट कर हमला किया था, लेकिन उसने मेरी क्षमता को भी कम करके आंका था। मैं स्त्रियों का सम्मान जरूर करता हूँ, पर तब नहीं जब वह पोचर हो। पर गलती से मुझसे भी एक गलती हो चुकी थी। मैंने भी उसकी क्षमता को कम आंका था और अगले ही पल यह साफ हो गया था कि वह औरत कौन थी और उसका मकसद क्या था। ओह पोचर्स, तो तुम इन्हें अपने साथ लेकर आई हो, क्योंकि तभी कई दिशाओं से गोलियां गूंजने लगी। पोचर्स की टोली आ गई थी। लड़की का मकसद मुझे उलझाना था ताकि पोचर्स बेखौफ होकर हमला कर सकें, और वे सफल होते दिख रहे थे, क्योंकि मैं बिना बंदूक के हवा में लटका हुआ था। उसके हाथ में वह अजीब पिस्तौल कहाँ से आई मुझे नहीं पता, लेकिन उसके अंदर से निकली उस मिसाइल ने पूरे जंगल को पल भर के लिए जगमगा दिया था। वह सिग्नल फ्लेयर था। पल भर के लिए पोचर्स नजर आए और उसके बाद कहर बरपा हो गया। गोलियों की बौछार के बीच में से वह ऐसी कूदी जैसे वह गोलियां नहीं बारिश की बूंदें हो। मैंने अब तक बस तलवारबाजों की कलाओं के प्राचीन किस्से सुने थे। आज पहली बार मैं तलवारों से गोलियों को कटते देख रहा था। एक बात तो साफ हो रही थी कि वह लड़की पोचर्स के साथ नहीं थी, वह तो जैसे उनका शिकार कर रही थी हंटर्स की तरह। मैंने भी संभलने में ज़्यादा वक्त नहीं लिया, एक से भले दो, क्योंकि दुश्मन एक बड़े इलाके में चारों तरफ फैले हुए थे। हमने दुश्मनों के चक्रव्यूह को तोड़कर उन्हें ढेर कर दिया था। कुछ ही देर में एक पोचर की लाश वहां पड़ी थी और तीन अन्य भाग चुके थे। हालांकि उनका भाग पाना असंभव था। उनके बहते खून की गंध हिंसक पशुओं को निमंत्रण थी। पोचर्स का खुद शिकार होने वाला था।
मैं पोचर्स की हरकत जानता हूँ। ये पोचर्स नहीं थे, इनके पास पोचर्स वाले हथियार नहीं हैं। ये जानवरों के लिए नहीं, किसी और के पीछे आए थे, शायद तुम्हारे। कौन हो तुम? मुझे याद नहीं, मुझे किसी भी नाम से बुला सकते हो। शायद तुम बताना नहीं चाहती। वैसे पहले मैंने तुम्हें पोचर समझा था और मैंने तुम्हें, पर तुम यहाँ आई क्यों? शांति चाहिए थी मुझे। वैसे तुम हो कौन? मैं जैकब। यह गेम पार्क मैंने ही बनाया है। जंगलों के दुर्लभ जानवरों को पोचर्स से बचाने के लिए मैं यहाँ पर लेकर आया हूँ और उनकी सुरक्षा भी करता हूँ लोकल कबीले वालों की मदद से। यह तो बहुत अच्छा काम है, रक्षा सुरक्षा कमीनों से। मुझे काम मिलेगा तुम्हारे यहाँ? सिर्फ काम, तनख्वाह नहीं, और खाना कबीलों का मिलेगा, चलेगा। कबीले वाले उसे राधा बुलाने लगे। राधा के आने से हमारी ताकत बहुत बढ़ गई थी। गजब की फाइटर थी। उसकी तलवारें मशीन गन और तोपों तक का मुंह बंद कर सकती थी। अब कहानी है, कहानी नहीं दृश्य है ध्रुव का। पर काफ़ी दिनों तक उनके साथ काम करने के बाद भी मैंने उनके बारे में ज़्यादा नहीं जान पाया था। उसके बारे में मेरी उत्सुकता बढ़ती जा रही थी। मैं उसकी सुरक्षा को लेकर भी आशंकित था, क्योंकि मुझे पता था कि इसके पीछे आने वाले पोचर्स नहीं, प्रोफेशनल किलर्स थे। ध्रुव कहीं जा रहा है। आखिर मुझे कुछ पता चला। कैसी हो? एक बैड न्यूज़ है। कल रात पूर्वी हिस्से से घुसकर कुछ पोचर्स ने एक टाइगर कब को अगवा कर लिया, ऐसा आदिवासियों ने बताया। गुड, वे दोबारा आएंगे, तब उनसे निपट लेंगे, उनकी हिम्मत खुल गई होगी। पर इस गेम पार्क में जानवरों की तादाद बढ़ रही है और मेरे पास कई जगह से टूटी बाड़ को बनवाने तक के पैसे नहीं बचे। पता नहीं कब तक हम ये लड़ाई लड़ पाएंगे। हम्म, सही बात है, कहीं ना कहीं से फंडिंग लेनी होगी। कैसे? जानवरों को सुरक्षित रखने में टाइम दूँ या फंडिंग लेने जाऊँ? इकोनॉमिक्स कहती है कि जो काम करो उसी में से अर्जन यानी इनकम के रास्ते ढूंढो। इन जानवरों के द्वारा कमाई करो। अच्छा, कैसे? एक बड़ा सा सर्कस खोलते हैं या फिर चिड़ियाघर, जहाँ पर जानवरों को देखने लोग आएंगे और पैसे देंगे। ऐसे जानवर अपनी देखभाल का खर्चा खुद ही निकाल लेंगे। वाह, शानदार आइडिया। चिड़ियाघर के लिए बड़ी सरकारी भागदौड़ करना होगी। सर्कस बेहतर सुझाव है। पर सर्कस के लिए पैसा आएगा कहाँ से? शायद यहाँ से। यह देखो, मेरे पास एक चेकबुक है जिसमें एक साइन चेक है। मुझे नहीं पता ये चेकबुक किसकी है, पर चेक को चेक करने में ज़्यादा क्या है। मैं एक औरत से एक बार धोखा खा चुका था। कायदे से तो मुझे छाछ भी फूक फूक कर पीना चाहिए थी, पर राधा की आंखों में एक ऐसी सच्चाई की चमक थी जिसके आगे आशंका का धुंधल का ठहर ही नहीं पाता था। आठ घंटे के ट्रेवल और लगभग 400 किलोमीटर के सफ़र के बाद हम चेक पर लिखे हुए बैंक के पते पर पहुंच गए थे। यह चेकबुक देखिए, इस अकाउंट से हमें पूरा पैसा निकालना है। बताइए कितना पैसा है? हाँ तो भरिए, कितना पैसा चाहिए?
सुरक्षा कारणों से ऐसी जानकारी हम नहीं देते। मैडम, वैसे आपका अकाउंट नंबर व्हाट? यह तो अल्ट्रा सिक्योरिटी ग्रेड अकाउंट है। आप आप बैठिए, मैं फॉर्मेलिटीज़ पूरी करके खुद पैसे लेकर आता हूँ। बैठिए। एक मिनट, इस अकाउंट में नाम और पता क्या लिखा है? मैं मैं आता हूँ, बताता हूँ ना। आया आया, अभी आया। आधे घंटे बाद। लीजिए मैडम, पूरे सैंतीस लाख बीस हज़ार नौ सौ पच्चीस रुपये हैं, सिर्फ बीस रुपये छोड़े हैं अकाउंट में। इतनी आसानी से? पर अकाउंट में नाम और पता क्या लिखा है? नाम है। राधा का रहस्य खुलने ही वाला था कि तभी पूरे बैंक में जलजला आ गया। उनमें से एक हमलावर की बाजू पर बना एच मुझे नजर आया। यह वही टैटू था जो मैंने गेम पार्क में मारे गए पोचर्स के हाथों में देखा था। वे उसी ग्रुप के लोग थे और ऐसा था तो वे निश्चित ही राधा को मारने आए थे। और तभी जेकब को वर्तमान में लौटना पड़ गया। ये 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 कौन है? स्टॉकर्स। ये गलत जगह पर आ गए। जगह सही है क्योंकि हमारा शिकार जेकब यहीं पर है। श्वेता, क्या हो रहा है? वो जेकब अंकल तो फिल्मों की माँ हो गए, जिसे देखो वही उन्हें पकड़ने चला आ रहा है। जेकब अंकल, कहानी जारी रखो, हम सस्पेंस खोलने का वेट नहीं कर पा रहे हैं। तो सुनो, वे इतने इतनी जल्दी आए थे जैसे कि सालों से इसी पल का इंतज़ार कर रहे हों, और हमारे पास कोई हथियार भी नहीं था। बस वे हमलावर यहीं गलती कर गए थे, वे खुद हथियार लेकर आ गए थे और अब वे हथियार हमारे पास थे। लेकिन अगले ही पल वह गन टुकड़े टुकड़े हो गई। हमारी टेक्निक अभी भी वही है, हर गन में डेटोनेटर है। हम अपने हाथों से गन छूटते ही उन्हें एक्टिव कर देते हैं। हम उनके हथियारों का प्रयोग नहीं कर सकते थे और हमारे पास हथियार थे नहीं, या शायद थे। राधा ने उनकी आंखों पर पर्दे डालने की ट्रिक निकाल ली थी और उनकी खोपड़ियों को निशाना बनाने की भी। कुछ ही देर में चार हमलावरों में से तीन हड्डियां तोड़वा चुके थे और चौथे को खर्चा पानी देने का सौभाग्य हमें मिल नहीं पाया। हट, तेरे बस का नहीं है ये। इस बैंक पर नज़र थी हमारी। तेरा यहाँ पर आना इस बात का सबूत है कि तूने याददाश्त जाने का नाटक किया था, वरना इस बैंक का रास्ता तुझे याद नहीं रहता। खैर, अब तो तेरा वह सिर रहेगा ही नहीं जिसमें तेरी याददाश्त का कबाड़ है। यह यह क्या बोल रही है? मुझे क्या पता, शायद सैंतीस लाख लूटने के लिए कहानी बना रही है। तुम बैग लेकर निकलो यहाँ से। न जाने पीछे से और कितने लीटरे आ रहे हों, मैं निपटती हूँ इनसे। वह हमलावर कौन थी पता नहीं चला, ना ही उससे यह पूछने का मौका मिल पाया कि राधा कौन थी। मैं बस जीप में बैठकर पैसे लेकर निकल लिया और मेरे लगभग 500 मीटर दूर जाते ही बिल्डिंग में धमाका हो गया। दूर दूर तक नजर आया वह दृश्य, पता नहीं कौन बचा था और कौन मरा। मैंने जीप तुरंत पीछे ली और आधे रास्ते पर चोटिल राधा मुझे मिल गई। वह घायल थी, भ्रमित थी, कुछ पूछने का मौका ही नहीं मिला। चार घंटे बाद करीब 200 किलोमीटर दूर दूसरे शहर में अपने एक डॉक्टर दोस्त को दिखाया उसे। शुक्र था भगवान का, कोई फ्रैक्चर नहीं था, घाव गहरे मगर घातक नहीं थे। यानी jupiter serkis आपके पास पैसे नहीं, dhruv की माँ के पैसे से खुला था? फिर तो आपके बेटे का उस पर हक बनता ही नहीं है अंकल। पर यह बात आपको पुलिस के सामने कहनी होगी। ज़रूर, क्योंकि यही सच है। अरे!
यह क्या? अरे रोको इसे। रोको क्या खाक, इन मुस्टंडों को तो रोक नहीं पा रहे हैं। जैकब मिल गया, इनका क्या करना है? किल दैम। मौत चंद इंच दूर थी और समय तेजी से गुजर रहा था। मठ में आह, इन छल्लों में तो धातु पिघलाने वाली गर्मी के साथ अजगर की जकड़ भी है। <laughs> महसूस हो रहा है ना? पर घबरा मत, इनकी जकड़ सिर्फ तुझे बंदी बनाए रखने के स्तर वाली है, हड्डियां तोड़ने वाली नहीं। यानी तेरी सांसों से ज्वलनशील पदार्थ निकलता है। हाँ हाँ, ठीक वैसे ही जैसे सांप के मुंह से विष फुहार निकलती है। अब चल, वरना जकड़ का स्तर बढ़ा दूंगा। तुझे पता है मेरे मुंह से क्या निकलता है? संगठित वायु यानी कंप्रेस्ड एयर की जेट हवा, और यह तुम्हारे ज्वलनशील जहर को तुम्हारे गले के नीचे धकेल देगी। यूँ समझो कि तुम अंगीठी का कोयला निकल रहे हो, है ना? तुमने कहा था ना। चलो अब मैं चलता हूँ, क्योंकि ट्रांसमिशन टावर के बाद मुझे तुम्हारे सबसे महत्वपूर्ण सपोर्ट सिस्टम को नष्ट करना है। हकीम जी को ना रहेगा हकीम और ना रहेगी उसके प्रयोग के द्वारा तुम्हें दी जाने वाली शक्तियाँ। कौन? माफ़ करना हकीम जी, आप बुजुर्ग हैं। यह आश्चर्य है कि अब तक जीवित हैं। लोग कहते हैं कि आपकी आयु 110 बरस की है। चमत्कार है यह। आपको अपनी औषधियों का, अपनी औषधियों के कारण ही कई हंटर्स अभी तक अजेय हैं। अब प्रभु में ध्यान लगाने का समय तो निकल गया। आप सीधे ही प्रभु से मिल लो, वहाँ मैं भेजता हूँ आपको। पहले प्रभु से तो मिल लो। वक्र, वह भी पूरी तैयारी के साथ। ज़्यादा इंतजार नहीं कराया तुमने। मुझे पता था टावर के बाद का हमला हकीम जी पर ही होगा, क्योंकि वह ही हमारे सबसे महत्वपूर्ण सपोर्ट सिस्टम। अब तुम्हारी अंतड़ियाँ बाहर और तुम्हारी कहानी ख़त्म। मिनी ब्लास्ट का परिणाम वक्र की उम्मीद के विपरीत निकला। तुम तो, तुम पर तो चट्टानों के टुकड़े कर देने वाले वार का भी असर नहीं हुआ। कौन? कैसे? कौन हो तुम? जल्दी ही जान जाओगे अगर जान जल्दी ना जाए। ध्रुव के लिए रास्ता साफ किया जा रहा था, पता नहीं जाने में या अनजाने में, पर वहाँ से दूर दूर रास्ता ही नहीं, चार जाने साफ होने वाली थी। हम जैकब की कहानी सुनने में कुछ ज़्यादा ही बिजी हो गए। सच में और ध्यान देना चाहिए था। इन गीदड़ों के हाथों में हमारी मौत की रेखाएं नहीं हो सकती, असंभव। अगर मरना ही है तो इन पर टूटने को तैयार रहो। टुप एंड शूट, वन टू तीन। अरे ये रस्सियाँ ऊपर से किसी खींची किसने? मैंने। ध्रुव की ज़बरदस्त एंट्री। ध्रुव, हम्म, तुम यहाँ कैसे? वेलकम टू रियल वर्ल्ड भैया। तो तुमने हमें ढूंढ ही लिया कैसे? मोबाइल तो टूट गया था, उसकी लोकेशन तो पहले ही दिख गई थी ना। हाय नताशा, ब्लैक कैट और, और यह बहन है तुम्हारी ट्विस्टी। व्हाट? क्या कहा? यह मैंने नहीं, इसी ने कहा है। He is so dynamic. पर उसने ऐसा कहा कैसे? आओ, ओ, इसने, इन्होंने रे गन से एक दूसरे की रस्सियाँ काट दी है। ये आज़ाद हो गए हैं। किंग का सबसे ज़्यादा खतरा है वह बंदा है। इनकी बंदूकें इनसे अलग करना होगी और ऐसा करते ही वह फट पड़ेंगे। हम देख चुके हैं, कुछ और सोचो। जानकारी बढ़ाने के लिए शुक्रिया बंदरिया। अरे तुम उल्टा समझ गए, तुम्हारी तबीयत अभी तक ठीक हो गई है पूरी तरह।
बस उम्मीद करो कि धमाके के शिकंजे को ही नुकसान पहुंचा है, किंग को नहीं। अगर किंग ठीक है तो हम निश्चिंत होकर बात कर सकते हैं। अच्छा, तो इतना कुछ हो गया मेरे पीछे। रोबो के बारे में जानकर तुम्हारे लिए अफसोस हुआ नताशा, लेकिन इतना कुछ होने के बाद भी वह फार्मूला सबकी पहुंच से दूर है। हो सकता है वह फार्मूला उस कंटेनर की किसी चीज़ में हो और उन्हें मिल चुका हो। जेकब के अनुसार उनका या उनके बेटे का तुम्हारी संपत्ति पर कोई हक नहीं है। अब तुम्हारी चीज़ तुम्हारी है, घर चलकर ढूंढते हैं, शायद वहीं पर कुछ हो। काश जेकब थोड़ा सा और बता पाते तो हम जान पाते कि उनके दिमाग में और क्या था। दिमाग में? नताशा, तुमने बताया कि तुमने जेकब अंकल का थॉट स्कैन किया था, उनके प्रिंटआउट्स है तुम्हारे पास? हाँ, बाहर वैन में है, पर उससे मिलेगा क्या? कुछ ऐसा जो हम शायद देख तो रहे हैं पर हमें दिख नहीं रहा है। यह समय शर्लॉक खेलने का नहीं है। अभी भी हम जेकब के पीछे जा सकते हैं। तस्वीरें देखने के बजाय इस एरिया के सैटेलाइट्स के डाटा छानो। जेकब को कैसे ले जाया गया है? यह यह किंग क्या देख रहा है? उधर उधर कोई है। किंग उसे देख रहा है या शायद गंध महसूस कर रहा है। वह बाहर भाग रहा है, किंग भी उसके पीछे जा रहा है। क्या करें? तुम रुको, मैं देखती हूँ। किंग से अब तक इतनी दोस्ती तो हो ही गई है। हम इन्हें समेट कर पीछे आते हैं, कांटेक्ट में रहना।